सिक्टरवन भिलाई के नेहिरुस कल्चरल हाउस में गर्दीनों शाहेदारी प्रेजेंट रफी नाइट तुम मुझे यू भुलाना पाऊगे काईकरम की प्रस्तूति दी गई यह जन का 24 वा वर्ष था काईकरम मुख्यतिधी के रूप में व्रशाई नगर विधायक रिकेश सेन शामिल होए इजवरान दूर्ग भिलाई की बलकी पुएच थिसगर्ड से पहुंचे कलाकारों ने अपनी सुमधूर गायकी से दर्शकों को मंत्र मुख्द कर दिया स्वर्गी मुख्मद रफी की गायकी का कोई सानी नहीं है पर उनके चाहने वाले संगीत प्रेमी उनके गीतों को गा कर उन्हें या जरूर समय समय पर क्या करते हैं बता दे हर साल स्वर्गी मुख्मद रफी की पुन्य दिथी पर उनके चाहने वाले चद्धान दली कायकर मुहम्मद रफी की पुन्न दिथी पर किया करते हैं। काईकरम था मधूर गीतों की प्रस्तुती का तो यहां पर कलाकारों ने मधूर गीत प्रस्तुत के। मुधे गले से उन्होंने रिकेश सेन का आभार जताया और उनका साधुवात किया। मंच के माध्यम से रिकेश सेन ने कलाकारों के दर्द को साजा किया और इसके साथ ही म्यूजिकल ग्रूप शाहिद आरिफ की प्रशंसा दिल से की। और हम दों एक साथ के काटते आएं कई सालों से। आप दोनों के उजल भविश की कामना करता हूं और आपको आगे बढ़ाने में जो ये परदे के पीछे जो म्यूजिशन हैं। आप सब को भी बधायों साथवात देता हूं। ऐसे ही भिलाई के लिए आप लोग हमेशा खड़े रहे हैं। लोगों को मर्ववंजन करते रहे हैं। तो कि आज के समय में लोगों को सुकून चाहिए। और कुछ पल ऐसा चाहिए कि वो अपने लिए निकाल सके और निशीतुर से मैं भी सुबे से राइपूर अलग अलग जबे से कालकम अटेंट करके मुझे भी सुकून की तलास थी और इत्मिनान से रफी साहत के गाने सुनने थे साहित भाई और आईप भाई दोनों के माध भाई कीजे और आप दोनों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं शुब कामना देता हूं ऐसे गया के बढ़ते हो दन्यवाद मैं निवेदन करूँगा कमना भाबी बहुत गरीबी और बहुत मुफिस्ति की दौर पे चल जाएगा कि आप इनके लिए कुछ ऐसा करे बिया जो हम कलाकारों का अंत बहुत बहुत मुश्किल है तो प्लीज इनके लिए ऐसा कुछ आप सोचें और हम सारे कलाकारों के करके लिए आपका यह प्यारी जिवनकारा ने आपका यह आशिरवाद दिया है पैचा होगा कि कुछ जो शब्दा आप आज किसका रिकरां के लिए और भावी के लिए बुले को निश्चितुर से और किस्ट्रा का एक विप्वित समय भी आया था एक गवर भी था और उस स बचा के रखा और भावी की से मुलाकात हो यह याद है अच्छे तरीके से नब्बे का वो दौर था जब दो ऑर्केस्टर में कॉंपटिशन हुआ करता था अगर पुराने लोग हैं तो याद होगा एक तो कादर और किस्टर और एक राटर और किस्टर के दोनों में कॉंप जारें जब ये गाने चंग रहे थे तो आवी भाई आप बता दो कि कादर भाई जो है उनकी पाटनर रहती थी जीनक और हमनों को अच्छी तरीके से याद है कि उसके लिए इस ओर्टेस्टर के लिए पुलीस कूर्स लगती थी बटालियां को दैनात किया जाता था और एक समय भी ऐसा था और उसी दौर में ही राठो अर्केस्टर भागी जी का यहां पर जानता हूं ये बात कि कलाकार क्योंकि मुंबई में भी हम लोग लगता है गज़र बनाया रखते कि कलाकारों की स्थिति क्या हो जाती है एक समय तक अच्छा समय चलता है उसके बाद वि इस्तिती बिगरती है तो मंच तो मिलना दौर हो जाता है उसके अर्थी किस्तिती और मेडिकल किस्तिती से भी लोग परशाशाश हो जाते हैं इसके लिए मेरा प्रयास आएगा कि विदान सभा में मैं इस व्रश्न को उठाऊं और ऐसा कुछ हो कलाकारों के लिए अगर से बहुत से लोगों को बहुत साइविदे हैं मुझसे और मैं भी चांथा हूं कि उस्मूइत को पुरा करने का काम करूं लेकिन कुछ पावंद्या होती है लेकिन साहिज भाई आपने संजार में डाला है मैं आप सो साधुवात देता हूं उस बात की कि आपके अंद मुझसलिम समास से विलाव करते हैं मैं 26-27 साल उसे मैं देख वाव इनके साथ आवी भाई को कौन सा भगवान की ऐसी कौन से आर्थी नहीं आती है कौन से हमारे हिंदु धर्विका कौन सा बज़क नहीं आता इस पेशल आए भाई वो उपर वाले ने बनाया है शाहिद भाई को बनाया है और इनके अंदर जो पून है और यह दोनों भाई वेवारी इतने शहर के अंदर कि इनके वेवित परिश्थिती पे भी इस शहर इनके साथ खड़े रहता है अब भावी जी आप चिन्ता मत दि लोग बड़ी बड़ी समस्या लेकिन एक फोन से समधान हो जाता है आपके लिए बड़ी समस्या हो सकती है लेकिन आपका समधान हो सकता है लेकिन आपके मांदयम से प्रस्राल सक्तए ऐसे कलीज़िसर हो हैं। और जब अमिस्ताना का जब चैन हुआ विलाई के तरफ से विलाई जो उठा था लेकिन अब अमिस्ताना का भी पता नहीं है उसे इंगे नाइडल कर लेकिन हमको ऐसे कलाकारों को वापिस अपने भिलाई की धर्ती पे लाग्यों से फिसल स्टैक करना चाहिए और भिलाई के है काम सिर्ण सड़क नाली बना देना नहीं होता है ऑपनी संस्किर्टी वबिचाने का गाम भी जन्प्ति निदियों को करना कोई मदद नहीं चाहिए लेकिन ऐसा नहीं है कि मैं अपने विधान सभा को एक आदाश विधान सभा बनाना चाहता हूँ अपने विधान सभा बनाना चाहता हूँ आपके विधान सभा बनाना चाहता हूँ और कुछ नया करने का प्रयास करता हूँ कि जितनी तकलिफे हैं एक कि कला काु कहीं तकलिफ नहीं हमारे ऐसे खिलाडी है जो अंतरह वास्चिस्थर पे- बिलाई की जिनोने पहिचान बनाई है चाहे हम वाज verwahan को ले ले हूँ चाहे हम सबा अंजून को ले ले चाहे हम आशिश अवड़ा को ले ले ऐसे कितने वास्चिस्ता हों तर वास्चिस्ता के खिलाड़ी है उनकी भी आमशक्ता भिलाई को बिलाई को चाहिए कि ऐसे विक्वित परिस्तिती में ऐसे जो खिलाड़ी है उनके साथ मजबूती से अस्तुत के काईक्रम इतना मनमुहक था कि मुख्य अतिति रिकेश सिंसहित शामिल सभी दर्शक मंत्र मुख्द होकर गीतों का लुच्प उठाते देखे गए अल्ला हूँ अल्ला हूँ अल्ला हूँ अल्ला हूँ जिन्द की राज है दिल्डी धड़न में ये किसी आवाज है मर गए देवालों के दामन मगर मर गए देवालों के दामन बगर देवाला किसी को ना आया नजर पर दिखे बाला किसी को ना अटा ब़ंचा अजी तावास सज़चा अजी विस एकसवंचा int..? यिस मुलकी घंता अजी वैद्टाइद्ट्ट्स आंजी उलस सथाल विस आमके बुझलि वादी ओंने. आपना तेरे मुन्से की गल्याब है वाद। आपना तेरे मुन्से की गल्याब है वाद। आपना तेरे मुन्से की गल्याब है वाद। किसी में जो तुमें जिना नमुम्किन है उसका जिना कैसे नजर कोई डाले को कैसे नजर कोई डाले लासे की इतना लूसा जार में इतने इतना लूसा कि इतना लूसा की इतना लूसा जार में जार कोई लूसा की इतना लूसा जाय जार किरिक प्रुम झाल dulu जोया जमंख़कें घम खुख सव lattice रखची लेखें टूम धल्स कर रोती हुष जल्स को तूम है यार जड़ोसी में जिकिमें जरकैंगल कि तर बिल्स के चसे ली जरका उन आच결 सचाओं का नत कर भी देरे बत्त की काने को नहों जिगर का दोगा हसी नगों की काने को सचाओं का नत कर भी देरे बत्त की काने को नहों जिगर का दोगा हसी नगों की काने को एक दिन दो रहा है, चल जा गया है एसीन नियूस के लिए शाहिन खान की रिपोर्ट